Hello everyone, one second more welcome to my YouTube channel sports Vani. आज मैं आपको दिखाने वाला हूं कि बैट को कैसे बर्न किया जाता है। बहुत सारे लोग क्या करते हैं, लाइटर से बर्न करते हैं। बहुत सारे क्या होते हैं, वो गैस वाला जो आता है आपको स्प्रे टाइप का देखने में आएगा, लेकिन उसमें जो फ्लेम होता है उससे करते हैं बर्न। लेकिन सबसे बेस्ट जो होता है वो आपको हीटर से सबसे बेस्ट बर्न होगा, क्योंकि जो बैट में विलो में मॉइस्चर होते हैं वो आपका जो है एकदम बिल्कुल परफेक्ट तरीके से जो है मॉइस्चर ख़त्म करेगा आपको ये हीटर। हीटर को आप क्लोज़ करके आप करेंगे तो आपको क्लोज़ करके रखना होगा बैट को, जहाँ भी आपको बर्न करना चाहें वहाँ पे आप कुछ देर आप रखें। इससे क्या होगा, बैट का जो विलो है बहुत ही परफेक्ट बनेगा और एकदम ठोस जिसको बोलते हैं वो बनेगा। इससे आपका जो है पंच आपको बहुत अच्छा मिलेगा आपको जब आप बैटिंग कर रहे हो तो। तो आप इस चीज़ को केयर करें जब भी आपको, जैसे अगर बैट हल्का चाहिए तो कभी क्या होता है कि बैट जब फ्रेश विलो होता है तो फ्रिज के पीछे जो एयर निकलती है, हॉट एयर, वहाँ पे रख देते हैं, तो उससे तो आप रिड्यूस हो जाता है, ठीक है। लेकिन फुल मॉइस्चर जब आपको ये करना हो तो वो वहाँ पे आपको जो है आपको हीटर से आपको बर्न करना हो। अगर फुल्ली बर्न चाहिए तो आपको हीटर के पास आपको कुछ देर रखना पड़ेगा, जिससे जो है पूरा मॉइस्चर एकदम क्लियरली आपको निकल जाएगा और वेट भी रिड्यूस हो जाएगा और इससे क्या होगा, पंच भी अच्छा हो जाएगा। तो इस तरह से जो है आप आपको कुछ देर रखना होगा, जिससे आपका जो है परफेक्ट, आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मॉइस्चर कितना निकल रहा है, देख रहे हैं यहाँ पे क्लियर शो हो रहा होगा मॉइस्चर कितना। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मॉइस्चर है, ये कुछ भी नहीं है, मॉइस्चर है। तो आपको बेस्ट सबसे यही है कि आप हीटर के पास रखें कुछ देर, जिससे सारा जो मॉइस्चर है अंदर का वो निकल जाए। तो इसी तरह से आपको कंटिन्यूसली कम से कम एटलीस्ट जो है 15 से 20 मिनट आपको क्लोज करके जो है हीटर से आपको रखना पड़ेगा, जिससे जो है बैट का जो जितना भी आपको फ्रंट सरफेस का जो मॉइस्चर है वो निकल जाए। देखिए थोड़ा सा आपको कलर चेंज दिख रहा होगा। तो आप यहाँ पे कंटिन्यूसली आपको रखना होगा, at least at least twenty twenty five minutes रख सकते हैं। बैक का चाहें तो बैक का भी आप कर सकते हैं। मेरे पास ये BDR स्पोर्ट्स का बैट है, ये जो बिल्कुल फ्रेश था, इसको मैं आज थोड़ा सा अपनी तरह से कस्टमाइज़ करूँगा। इसमें फिर थ्रेडिंग भी लगाऊंगा और टो गार्ड भी आपको मैं बना के दिखाऊंगा। ये टो गार्ड इसमें नहीं बना हुआ है, लेकिन मैं आपको टो गार्ड बना के दिखाऊंगा।
और एक चीज़ का ख्याल ज़रूर रखें, जब भी आप बैट को आप हीटर के पास ले जाएं, चाहे किसी बर्न करें लाइटर से या फिर गैस वाला जो आपको आता है उससे, तो आप विलो पे जो है, विलो के सरफेस पे आप थोड़ा हल्का जो है ऑयल लगा लें, जिससे क्या होगा, लकड़ी जो है विलो आपकी फटेगी नहीं। तो इस बात का ज़रूर ख्याल रखें। आपको थोड़ा सा वीडियो ज़रूर लंबा हो रहा होगा, लेकिन मैं आपको आपको परफेक्ट एकदम Burn Bat आपको दिखाऊंगा। तो इसके लिए वीडियो को एंड तक ज़रूर बने रहें और वीडियो जो मेरे चैनल पर अगर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें एंड दोस्तों को, दोस्तों के साथ शेयर भी करें, जिससे मेरे चैनल के बारे में पता चल सके कि मैं स्पोर्ट्स से रिलेटेड सारी एक्टिविटीज़ को मैं कवर करता हूँ। तो मैं आपको बैट का जो जितना भी आपका फाइनल जो आपको करके मैं दिखाऊंगा, तो मैं आपको थोड़ी देर के बाद दिखा दूंगा।
ये बैट जो आप देख रहे हैं, कल आपने मैंने बताया था आपको कि मैं कस्टमाइज़ करके बताऊंगा आपको फिर कैसे बनाना है, और मैं ऑलरेडी ये फाइनल कर चुका हूँ। ये देख सकते हैं मैंने बर्न कर लिया है पूरा फ्रंट सरफेस, ठीक है। यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे फ्रंट सरफेस पूरा बर्न कर लिया है। फिर मैंने थ्रेडिंग भी किया है। थ्रेडिंग आपको जो है वो जो नायलॉन की आती है थ्रेड, उससे करना होता है, वो कॉटन वाले से आप बिल्कुल ना करें। कॉटन वाला जो है हमेशा वो हैंडल में यूज़ किया जाता है, तो इस बात का ख्याल रखें। और कम से कम मिनिमम आप बाइंडिंग करें, ज़्यादा करने से क्या होगा, बैट का वेट जो है वो आपको इंक्रीज़ हो जाएगा, तो बैट का जो वेट है बहुत हेवी लगेगा जब भी आप बैट स्विंग करने जाएंगे तो। तो ये जो आप देख रहे हैं ये मैंने फाइनल करके बनाया है। तो इसी तरह का वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, और जो पहली बार मेरे चैनल पे है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें एंड लाइक कर दें। Thank you.